नमस्कार मित्रों, मैं सौरभ पांडे आप सभी मित्रों एवं विद्यार्थियों सभी लोगों का Vardhanam के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। कि जैसा हम जानते हैं कि जो पेपर और जो पढ़ाई की स्ट्रैटेजी होती है उन दोनों को साथ में मिलाकर अगर हम एक अच्छे तरीके से चलने का प्रयास करते हैं तो वही हमारे सफलता को क्या करता है, निर्धारित करता है। अब आज हम लोग जो UGC NET/JRF History का सेगमेंट है उसका पहला चैप्टर हम लोग शुरू करेंगे। तो हम किसी चीज को पढ़ने से पहले उसके बैकग्राउंड को देखते हैं, कुछ शब्द विशेष की परिभाषाओं को देखते हैं, क्योंकि जब चैप्टर आप चैप्टर के नाम को आप जानते हैं तो उस नाम में बहुत सारी चीजें छिपी होती हैं। तो सबसे पहले कि हमें किस स्ट्रेटजी में चलना है, क्या-क्या हमें पढ़ना है, क्या-क्या हमें छोड़ना है, ये भी ध्यान रखिएगा। ये भी बहुत जरूरी होता है क्योंकि हम सिक्के के दोनों पहलू को लेके चलते हैं। कभी-कभी निगेटिव वाले पे भी क्वेश्चन बन जाता है और पॉजिटिव वाला तो फेमस है ही। तो इस प्रकार से आज हम लोग थोड़ा इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे और किस तरह से क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन की प्रवृत्ति क्या होती है, उन सारी चीजों पर चर्चा करेंगे और उसी के साथ-साथ इतिहास को पढ़ने के जो स्रोत हैं उन मुद्दों पर हम चर्चा करने का प्रयास करेंगे। तो आइए सर्वप्रथम हम देखते हैं कि अगर हम इतिहास की बात करते हैं, UGC NET/JRF और लाइक एज असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी ये लेक्चर आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा, तो इसमें हम दोनों को जोड़ सकते हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर, ठीक है, दोनों के लिए समान रूप से उपयोगी है। बस यही है कि नेट में आपको थोड़ा सा अलग से फर्स्ट पेपर पढ़ना पड़ता है, जिसमें रीजनिंग, मैथ, इंग्लिश और टीचिंग एप्टीट्यूड, रिसर्च मेथोलॉजी, ये सारी चीजें हैं, कंबाइंड रहती हैं। तो हम लोग आज हिस्ट्री सेगमेंट को शुरू करने का कार्य करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इतिहास की हम थोड़ी सी व्याख्या करते हैं कि क्या है इतिहास। देखिए इतिहास, अगर हम इसको थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, देखिए इतिहास क्या है। इतिहास वर्तमान में रहकर मानव अतीत, अतीत का मतलब कि भूत का क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है। यानी इतिहास में, ये सही है, इतिहास में वर्तमान में रहकर मानव अतीत का क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है। अब कैसे किया जाता है कि हम क्या करते हैं कि सर्वप्रथम ये चीज देखते हैं कि जो बीत गया वही इतिहास है। तो जो बीत गया वो क्या है? वो हमारा भूत या अतीत है। और उस अतीत का एक सीक्वेंस वाइज अगर हमको जानकारी मिलती है तो वही हमें क्या है, इतिहास का अध्ययन कहलाती है। यानी कि इतिहास में वर्तमान में रहकर मानव अतीत का क्रमबद्ध अध्ययन करता है या किया जाता है, इसी को हम इतिहास कहते हैं। ठीक है, अब दूसरी चीज देखिए कि किस आधार पर कहते हैं, किस आधार पर कहेंगे। सबसे पहली चीज तो ये जो अतीत है इसको वर्तमान में अगर हम पढ़ रहे हैं एक क्रमबद्ध रूप में, तो उसके लिए हमें कोई ना कोई क्या चाहिए, माध्यम चाहिए। हमें जानकारी कहां से मिलेगी? तो यहां देखिए, कुछ निश्चित साक्ष्यों, कुछ निश्चित साक्ष्यों के सहारे अतीत की दोबारा पुनर्रचना की जाती है। यानी कि इतिहास में वर्तमान में रहकर हम अतीत की चीजों या गुजरी हुई चीजों का क्रमानुसार अध्ययन करते हैं, उसी को हम इतिहास कहते हैं। यह अध्ययन कुछ निश्चित साक्ष्यों के आधार पर किया जाता है, यानी कुछ निश्चित साक्ष्यों के सहारे अतीत की दोबारा पुनर्रचना की जाती है। इस रूप में इतिहास, इस रूप में इतिहास वर्तमान एवं भूत के बीच एक संवाद यानी कम्युनिकेशन स्थापित या कायम करता है। तो देखिए इसमें मेन मेन पॉइंट क्या है, और इसको लिखने वाले हैं ई एच कार महोदय, ई एच कार महोदय की ये स्टेटमेंट है कि इतिहास में वर्तमान में रहकर मानव अतीत या अपने भूत का क्रमबद्ध वर्णन करता है, जिसका क्या होता है, जिसका आधार कुछ निश्चित साक्ष्य होते हैं, जिसमें हमने आपको बताया साहित्यिक साक्ष्य हैं और पुरातात्विक साक्ष्य हैं। तो इन्हीं पर हम आज चर्चा करेंगे। तो थोड़ा सा स्टेटमेंट देखिए। अब देखिए कि क्या कह रहा है कि इतिहास वर्तमान एवं भूत के बीच एक संवाद कायम करता है। भाई हमको सीधी सादी बात है कि हमको कैसे पता चला कि अशोक था, अशोक ने बौद्ध धर्म अपनाया, तो कहीं ना कहीं कुछ साक्ष्यों की बात होती है। तो उन चीजों को क्या हुआ, उन चीजों को हम लाके वर्तमान में क्या करते हैं, एक संवाद के रूप में कायम करते हैं। ये स्टेटमेंट आपकी ई एच कार महोदय ने दी है कि इतिहास में वर्तमान में रहकर मानव अतीत का क्रमबद्ध अध्ययन किया जाता है, कुछ निश्चित साक्ष्यों के सहारे अतीत की दोबारा पुनर्रचना की जाती है। इस रूप में वर्तमान, इस रूप में इतिहास वर्तमान एवं भूत के बीच एक संवाद कायम करता है। आगे देखते हैं, ये सारे नोट्स आपको मिलेंगे पीडीएफ के फॉर्म में। देखिए, इतिहास के तहत किसी कालखंड में मानव समाज, राजनीति, अब देखिए यहां पर इतिहास अगर हम पढ़ेंगे तो हमें तीन चीजों का विशेषतः ध्यान रखना होगा कि सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल, रिलीजियस, यानी सामाजिक, राजनैतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक, धार्मिक, ये चार पहलू हर चैप्टर में ही आपके लिए क्या होते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं। अब यहां पर अगर हम एक बात बोलें कि वर्तमान में अगर हम देखें तो जो सामाजिक अध्ययन है, जो समाज की बात आती है तो समाज बहुत व्यापक है। समाज छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। वर्ल्ड लेवल पर अगर हम देखें तो हिंदुस्तान भी एक सोसाइटी है, ठीक है। अगर इंडिया लेवल पे भी देखें तो क्या है, अलग अलग सोसाइटी है हिंदुस्तान में। तो समाज में ही राजनीति शुरू होती है, समाज में ही अर्थव्यवस्था होती है, समाज में ही संस्कृति होती है, समाज में ही धर्म होता है। लेकिन हम उसको एक अलग सेगमेंट में देखने का प्रयास करेंगे कि इतिहास के तहत किसी कालखंड में, देखिए किसी टाइम ड्यूरेशन में मानव, किसके समाज की बात होगी यहां पर, मानव समाज की बात होगी, क्योंकि समाज अलग अलग होता है। जानवरों का समाज अलग होगा, कुछ लोगों का समाज अलग होगा, लेकिन यहां मानव से संबंधित क्योंकि इतिहास की बात हम करेंगे तो यहां अपने बैकग्राउंड के बारे में हम जानकारी प्राप्त करने का प्रयास करते हैं। तो यहां देखिए कि राजनीति, अर्थव्यवस्था तथा सांस्कृतिक अध्ययन किया जाता है। इतिहास के तहत किसी कालखंड में, किसी टाइम ड्यूरेशन में मानव समाज में सामाजिक, राजनैतिक, आर्थिक तथा सांस्कृतिक विकास का अध्ययन किया जाता है या संस्कृति का अध्ययन किया जाता है। अब यहां पर देखें कि प्राचीन भारत के इतिहास को हम मानव के विकास, संस्कृति और सभ्यता इत्यादि के द्वारा जाना जाता है। प्राचीन भारत के इतिहास को काट दीजिए, प्राचीन भारतीय, प्राचीन भारत के इतिहास को मानव के विकास, उसकी संस्कृति और सभ्यता इत्यादि के द्वारा जाना जाता है। अब देखिए यहां पर तीन वर्ड हैं। एक तो विकास, विकास की अगर हम बात करें तो विकास हर पहलू पे होगा, सामाजिक, राजनैतिक, आर्थिक, धार्मिक, हर चीज का विकास होगा। उसमें देखिए विकास, संस्कृति, सभ्यता। अब संस्कृति में हमें क्या-क्या पता चलेगा इन सारी चीजों के आधार पर हम एक लाइन कहने का क्या प्रयास कर रही है कि विकास है, मानव के विकास संस्कृति और सभ्यता इत्यादि के द्वारा जाना जा सकता है। संस्कृति की अगर हम बात करेंगे तो संस्कृति किसी समाज में ही होगी। वेशभूषा, बोलचाल, रहन सहन, पूजा पाठ, तीज त्योहार, खान पान, these are component of the culture, यानी कि ये सारी चीजें संस्कृति कहलाती हैं। यानी संस्कृति के क्या है, ये घटक हैं। और सभ्यता क्या है, जब संस्कृति एक स्टैंडर्ड फॉर्म में आ जाती है। जब वहां पर उस संस्कृति में, जैसे अब क्या है कि मान लीजिए कपड़े हैं, वो भी एक स्टैंडर्ड लेवल में आ गए। उसके बाद वहां जो समाज में जो चल रहा है, मान लीजिए अगर एक हड़प्पा का एग्जाम्पल लेते हैं तो वहां बाट माप जो मिले वो भी मानक मिले, यानी कि जब किसी संस्कृति का मानक रूप क्रिएट हो जाता है, एक स्टैंडर्ड लेवल तैयार हो जाता है, तो उसी को ही हम क्या कह देते हैं, सभ्यता कह देते हैं। तो अब देखें कि अगर हड़प्पा की बात करें तो ईंटों का मा, माप कर सकते हैं कि नहीं। हम किसी चीज को जब माप लें, एक ऑथेंटिक मापन की बात आ जाती है, एक ऑथेंटिक मेजरमेंट की बात आ जाती है, यानी संस्कृति में सब कुछ है। तो देखिए वहां यूज होने वाली चीजें हैं। बाट माप की बात करेंगे तो देखिए वहां पर चार, आठ, बारह, सोलह इसके अनुपात में थे। ईंटों का साइज देखेंगे तो चार, दो, एक, यानी कि तौल, माप, बांट, जो सारी चीजें, व्यापार, रोजगारी, सारी चीजें हो रही थी, ये सारी चीजें एक स्टैंडर्ड लेवल में जनरेट हो गई थी। तो वो क्या है कि संस्कृति का स्टैंडर्ड लेवल जनरेट जब हो जाता है तो उसी को ही हम क्या है कहते हैं, सभ्यता कहते हैं। और इनके द्वारा हम मानव के इतिहास की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो पहला पॉइंट है। अब देखिए कि अगर हम आज इतिहास के बारे में अगर हम बात करते हैं तो हमने देखा अभी तक कि इतिहास की कुछ थोड़े थोड़े डिफिनीशन की बात हुई कि इतिहास क्या है, और इतिहास अतीत और वर्तमान के बीच एक संवाद कायम करता है। इतिहास की जानकारी हमें मानव समाज के या मानव विकास के सांस्कृतिक और सभ्य, सभ्यता वाले पहलू से भी प्राप्त होता है। यानी कि हमें मानव के इतिहास के बारे में जो जानकारी है वो उस समाज में व्याप्त संस्कृति और सभ्यता के द्वारा भी मिलती है। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने कुछ डिफिनीशन देखी नॉर्मली। अब हम देखते हैं कि इतिहासकारों के द्वारा यानी विद्वानों के द्वारा जो इतिहास है उसको क्या किया गया, अलग अलग खंडों में बांटा गया। तो हम लोग प्राचीन भारत का इतिहास शुरू किए हैं, तो इसमें हम प्राचीन भारत के इतिहास की बात करेंगे और उसके बाद जब मेडुअल में चलेंगे तो वहां उसकी चर्चा अलग होगी और मॉडर्न में चर्चा अलग होगी, कहीं ना कहीं बदलाव की स्थिति आएगी। अब देखिए कि इतिहासकारों ने क्या किया कि इतिहासकारों ने इतिहास को, जो प्राचीन भारत का इतिहास है और उसमें मुख्यतः दो तीन चैप्टर जो है शुरुआत के, क्योंकि हमारे पास पाषाण काल के, स्टोन एज के जानकारी के लिए ज्यादातर साक्ष्य नहीं प्राप्त होते।
अब हमारे पास, क्योंकि वो जंगली लोग थे, आदि मानव जिन्हें आप कहते हैं, उनका विकास कैसे हुआ, इसको मैंने आपको वहां पे लाइव ही पढ़ाया है। जो लोगों का अगर इच्छा करेगी जानने की कि हाँ मानव के विकास की प्रक्रिया क्या थी, वो लाइव जाके पढ़ सकते हैं, उसमें देख लीजिएगा। यहां सेगमेंट हम लोग एकदम डिट्टो पेपर का लेके चल रहे हैं, UGC NET/JRF का, ठीक है। अब देखिए कि प्राचीन भारत के इतिहास के लिए हमारे हमारे पास समस्या क्या थी कि पहले तो हम इतिहास का डिवाइडेशन किए, क्या तीन पार्ट में, एंशिएंट, मेडुअल, मॉडर्न। अब हम एंशिएंट में अगर देखते हैं तो जब हमारा इतिहास शुरू होता है, जब हम मानव के विकास की प्रक्रिया को देखते हैं, तो मानव के विकास की प्रक्रिया अगर देखें तो सांस्कृतिक विकास का जो सूचक माना जाता है वो माना जाता है कौन? निएंडरथल मानव, जो कि मानव के विकास की। तो यहां पर यह प्रॉब्लम आई कि पाषाण काल में हमारे पास क्या है, कुछ ऐसे लिखित साक्ष्य नहीं मिले जिसके आधार पर हम क्या है एक क्रमबद्ध इतिहास का वर्णन करें। तो हमने क्या किया कि दो साक्ष्यों की बात होती है, एक पुरातत्विक साक्ष्य यानी एक आर्कियोलॉजिकल एविडेंस और एक लिटरेरी यानी एक साहित्यिक साक्ष्य। तो पुरातत्विक साक्ष्यों की जब हम बात करते हैं तो उसमें आपके क्या है, उसमें आपकी लिपि आ जा, सॉरी, उसमें आपके स्मारक आ जाते हैं, अभिलेख आ जाते हैं, मुद्रा आ जाएगी, सिक्के आ जाएंगे, मूर्तियां आ जाएंगी, चित्रकला है, मूर्ति कला है, ये सारी चीजें आ जाएंगी। तो हम जब इतिहास, प्राचीन भारत का इतिहास शुरू करते हैं तो हम पाषाण काल से शुरू करते हैं। अब पाषाण काल में अगर हम देखें तो पाषाण काल का जो टाइम ड्यूरेशन है वो तो बहुत पुराना है और उतने समय लिपि जनरेट नहीं हुई थी। लिपि तो अभी देखेंगे आप कि वैदिक काल में जाके जनरेट हुई। वैदिक काल में जो लिपि का विकास हुआ पूर्ण रूप से, वही ऋग्वेद लगभग आठ नौ सौ ईसा पूर्व में लिखा गया। हड़प्पा में लिपि पाई गई है लेकिन पढ़ी नहीं जा सकी, और जो पाषाण काल है उसमें हमें लिपि मिली ही नहीं। तो हमने देखा कि हम इसको तीन बराबर भागों में बांटते हैं। तीन बराबर भागों में बांटने का मतलब क्या कि एक ऐसा कालखंड जहां पर हमारे पास लिपि नहीं मिली, केवल हम उनके द्वारा उपयोग किए गए दैनिक औजारों और हथियारों के ही माध्यम से हम उनका क्या करते हैं, इतिहास लिखते हैं। देखिए संस्कृति है, संस्कृति में क्या है, उनके द्वारा प्रयोग किए जाने वाले औजार, हथियार और उनके क्रियाकलाप के आधार पर हम उनका इतिहास जानते हैं। अब सभ्य तो थे नहीं, तो सभ्यता यहां पर आएगी नहीं। क्यों? क्योंकि वो उनकी प्रवृत्ति अभी क्या थी, जानवरों की थी। अब अगर देखा जाए तो वो नरभक्षी भी थे। धीरे धीरे डेवलपमेंट जैसे जैसे होगा उसको हम पाषाण काल में आगे देखेंगे। अब देखिए कि अब पाषाण काल के लिए अलग समस्या हो गई। पाषाण काल के लिए क्या कि जो शुरुआती स्टेज में पाषाण काल की बात आती है, जैसे pre paleolithic, pre paleozoic, paleozoic, Mesozoic, Cenozoic, Neozoic, इस प्रकार की प्रक्रिया चलेगी। ये सारी चीजें हमने लाइव में पढ़ाई है, आज जिसका छूटा होगा वो जाके वहां से उसको थोड़ा सा बैकअप में ले लीजिएगा। तो अब हम देखते हैं कि जो एक काल ऐसा था जहां पर हमें लिपि नहीं प्राप्त हुई, और एक काल ऐसा था जहां पर हमें लिपि प्राप्त हुई लेकिन हम पढ़ नहीं पाए, और एक काल ऐसा आया जहां पर हमें लिपि प्राप्त हुई और उसे हम पढ़ भी पाए। तो इस आधार पर हमने क्या किया कि प्राचीन इतिहास को तीन सेगमेंट में बांटा है। अब तीन सेगमेंट में पहला सेगमेंट कौन है? देखिए, पहला सेगमेंट जो है उसे हम बोलेंगे प्रागैतिहासिक काल या प्रागैतिहासिक इतिहास। ये जो टाइम ड्यूरेशन लिया जाता है ये लगभग 20 लाख से लेकर और 3000 बीसी तक का है। यहां पर तो आपको थ्योरी मिलेगी, यानी 20 लाख से 3000 बीसी तक का कालखंड है। अब देखिए, अगर हम देखते हैं एक चीज, देखिए जो प्राचीन, यहां थोड़ा सा हम बता दे रहे हैं प्राचीन भारत। अब देखिए यहां पर एक सेगमेंट हो जाएगा कौन? प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल, ठीक। दूसरा हो जाएगा आद्य ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक काल, और तीसरा हो जाएगा ऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल, ठीक। अब यहां पर एक कॉन्सेप्ट हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं, उसको थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। प्रागैतिहासिक काल की अगर हम बात करेंगे तो इसमें क्या आएगा? हमने कहा था कि ऐसा काल, क्योंकि हमें इतिहास, क्योंकि जो लोग इसको पढ़ रहे होंगे वो ऑलरेडी पोस्ट ग्रेजुएट हैं, तो हम उम्मीद करते हैं कि बीए से ही सारी चीजें पढ़ाई जाती है, आपको पढ़ाई तो इंटर से ही जाती, ठीक है। लेकिन यहां पर आपको उतना बैकअप तो मालूम होगा कि प्रागैतिहासिक काल की विशेषता क्या थी। हमने आपको बताया था कि ऐसा काल जहां पर हमें केवल पुरातत्विक यानी खुदाई में मिले उस समय के मानव के द्वारा उपयोग किए गए औजारों और हथियारों के ही आधार पर हम उनकी जानकारी प्राप्त कर पाते हैं। ऐसे काल को हम क्या करेंगे? प्रागैतिहासिक काल। यानी हमें लिपि प्राप्त नहीं हुई है, कोई इंस्क्रिप्शन लिखा हुआ प्राप्त नहीं हुआ। तो इसकी पहली जो विशेषता है वो क्या है? यहां पर कहता है इसको हम फिर से बना दे रहे हैं, प्राचीन इतिहास। ठीक, अब देखिए पहला है प्रागैतिहासिक, प्रागैतिहासिक काल, यानी इसे बोलेंगे proto historic period, proto historic period. अब यहां पर क्या स्थिति आएगी, ठीक है, अब देखिए यहां क्या विशेषता है, विशेषता इसकी ये है, देखिए इसकी विशेषता क्या है, इसकी विशेषता है कि पुरातात्विक, पुरातात्विक साक्ष्यों की प्राप्ति, यानी कि यहां पर क्या है, यहां पर हमें पुरातात्विक साक्ष्य तो मिलेंगे, ठीक है, डिसाइड तो अभी बाद में करेंगे कि करना क्या, यहां हमें पुरातात्विक साक्ष्य तो मिलेंगे, किंतु ध्यान रखिएगा लिपि या लिखित साक्ष्य, लिखित साक्ष्य प्राप्त नहीं होते हैं, लिखित साक्ष्य बिल्कुल प्राप्त नहीं होते हैं। यानी ऐसी, ऐसे काल की क्या विशेषता है, यानी प्रागैतिहासिक काल की जो विशेषता है उसकी विशेषता यही है कि हम इस काल का इतिहास केवल उनके द्वारा प्रयोग किए गए, उपयोग किए गए औजारों और हथियारों के ही माध्यम से प्राप्त करते हैं। हमें कोई लिखित साक्ष्य इस काल से प्राप्त नहीं होते हैं, और ऐसे काल को हम क्या कहेंगे, प्रागैतिहासिक काल की संज्ञा देते हैं, जिसका टाइम ड्यूरेशन जो इतिहासकार लेते हैं, भारत में तो जो शुरू होता है वो पांच लाख साल, यानी पांच लाख बीसी, ठीक है, लेकिन अगर हम वर्ल्ड लेवल पे लें तो बीस लाख की बात आती है, बीस लाख से तीन हजार, जो कि अभी आपके थ्योरी में लिखा है, तो कंफ्यूज मत होइए, क्योंकि भारत का प्रागैतिहासिक काल जो है वो बहुत लेट शुरू होता है, क्योंकि हमारे पास पुराने वाले मानव के साक्ष्य क्या है, नहीं पाए गए हैं। तो यहां पर स्थिति क्या आती है कि प्रागैतिहासिक काल को आप समझ गए होंगे कि ऐसा काल जहां पर केवल हम पुरातात्विक साक्ष्यों के आधार पर उस काल का इतिहास लिखते हैं।
और वहां पर हमें विशेषता इस पे फोकस रखिएगा, वहां पर हमें लिखित साक्ष्य या लिपि प्राप्त नहीं होती है, प्राप्त ही नहीं होती है। और इसका टाइम ड्यूरेशन भारत में तो पांच लाख साल लिया जाता है, लेकिन हम बीस लाख साल की बात करते हैं और बीस लाख से लेकर तीन हजार साल तक इसका टाइम ड्यूरेशन माना जाता है। ठीक है, इसको जरूरी नहीं है, इसको अभी हम पढ़ाएंगे तब आप इस पे कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए इसको छोड़ दीजिए, आगे हम लोग देखेंगे। तो हमने देखा कि प्रागैतिहासिक काल, अब हम इसको थ्योरी में देखते हैं। देखिए।